दिल्ली में लोगों को एयरलाइंस कंपनी में नौकरी दिलाने और ऑनलाइन शॉपिंग पर गिफ्ट देने का वादा कर ठगी करने वाले 21 वर्षीय एक युवक को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार युवक गोविंदपुरी का रहने वाला है और दिल्ली के मालवीय नगर स्थित फर्जी कॉल सेंटर में सुपरवाइजर का काम करता था। हालांकि फर्जी कॉल सेंटर चलाने वाले मुख्य आरोपी हर्ष और विनोद अब भी फरार हैं। बुधवार को पुलिस को दक्षिणी दिल्ली में कॉल सेंटर के बारे में सूचना मिली, जिसके बाद पुलिस ने वहां छापेमारी की। पुलिस उपायुक्त दक्षिण अतुल कुमार ठाकुर ने कहा कि कॉल सेंटर के सुपरवाइजर के रूप में काम कर रहे प्रसाद और एग्जिक्यूटिव के रूप में काम करने वाली 16 अन्य महिलाओं को एयरलाइंस में नौकरी और ऑनलाइन शॉपिंग के लिए बम्पर गिफ्ट का वादा करके लोगों को लुभाने के लिए केंद्र में काम करते हुए पाया गया। डीसीपी ने कहा कि कॉल सेंटर जनवरी के दूसरे सप्ताह से हर्ष और विनोद द्वारा चलाया जा रहा था। ठाकुर ने कहा कि घर के मालिक कक्कड़ ने बताया कि दोनों ने पिछले साल दिसंबर में उनसे संपर्क किया और उनसे एक कोचिंग सेंटर चलाने के लिए किराए पर इमारत का बेसमेंट उपलब्ध कराने का अनुरोध किया। शुरुआत में हर्ष और विनोद ने सेल्स एग्जीक्यूटिव्स के लिए एक ऐप के जरिए जॉब के लिए विज्ञापन दिए थे। पुलिस ने कहा कि जब प्रसाद ने उनसे संपर्क किया तो उन्होंने उन्हें फर्जी कॉल सेंटर में सुपरवाइजर की नौकरी का ऑफर दिया। पुलिस ने बताया कि आरोपी अब तक करीब सत्तर माइनस अस्सी लोगों को ठग चुके हैं। पुलिस ने बताया कि मौके से तीन डेस्कटॉप, दो लैपटॉप, नौ मोबाइल फोन, तीन वॉकी टॉकी बरामद किए गए हैं। SANSANI of India team.
Crime से जुड़े वीडियो देखने के लिए हमारे SANSANI of India YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करना ना भूलें।